सबको मेरी गुड मॉर्निंग और CosmoHumanism के इस एपिसोड में आप सभी का फिर से स्वागत है। और कैसे आप सब? हम पिछले अध्याय में जो पढ़े थे, जो जाने थे कि Verginia Declaration of Rights का लगभग सात सेक्शन हम पढ़े थे और उसी सात सेक्शन में बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रोविजन है जो कि उस डिक्लेरेशन में हमको दिखाई पड़ता है। और उसी डिक्लेरेशन का ये ज़्यादा इम्पोर्टेंस बात ये है कि इसी Verginia Declaration of Rights जो सत्रह सौ छिहत्तर का है, इस सत्रह सौ छिहत्तर जो है वो बेसिक डॉक्यूमेंट है जो कि बाद में यूएस Constitution का ये बहुत बड़ा फंडामेंटल डॉक्यूमेंट के लिए ज़्यादा हेल्पफुल हुआ था। मतलब अगर अमेरिका की संविधान के प्रोविज़न को देखा जाए तो यहीं से बहुत सारे चीज़ें वहाँ पे लाया गया है, Verginia Declaration of Rights से यूएस Constitution में लाया गया है। और बाद में उस Bill of Rights को इंडियन Constitution में Fundamental Rights के रूप में माना गया है, उसे वहाँ पे एक्सट्रैक्ट करके लाए हैं। ये उसकी हिस्टोरिकल रिलीवेंस है और संदर्भ है। तो दोस्तों बाकी जो हम पढ़े थे सेक्शन सात तक का हम पढ़े थे और बाकी जो सत्रह सेक्शन है वहाँ पे सत्रह सेक्शन से जो सेक्शन नंबर एट और एट ए दो जो सेक्शन है वो क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स के लिए उसमें लिखन है, प्रोविजन है, जो कि राइट्स ऑफ ए क्रिमिनल क्या होता है और राइट्स ऑफ ए विक्टिम जो है वो प्रॉब्लम का शिकार हुआ है, किसी आपराधिक जो कार्य होती है जिसके ऊपर जुल्म हुआ है, जिसके ऊपर कोई अत्याचार हुआ है, उसकी अधिकारों के बारे में बताया गया है। जैसे फ्री ट्रायल प्रोसेस का प्रोविज़न है, या कोई अगर केस नहीं लड़ पाता उसको कानूनी जो सहायता की जाती है सरकारों से, सरकारी जो वकील का या प्रोसिक्यूटर का जो प्रोविज़न है वहीं पे देखने को मिलता है, वो सेक्शन नंबर एट में आपको मिलेगा। तो ये था दोस्तों सेक्शन एट का। और बाद में जो सेक्शन नाइन का आता है कि किसी भी इंसान को अगर किसी तरह की जेल हो जाता है या किसी तरह की मुकदमे में वो फंस जाता है तो उसमें क्या होता है, एक दो चीज़ को प्रोहिबिशन लाया गया है, मतलब प्रोहिबिशन लगाया गया है कि किसी को भी कानून की बतर जो भी पनिशमेंट है, मतलब अगर किसी ने गलत किया है कानून के हिसाब से तो उसको कानूनी तरीके से कानून में जितना प्रोविजन है सिर्फ उतना ही दंड दिया जा सकता है। अनयूजुअल तरीके से जो कि कानून से बाहर जाकर जो दंड देना, या जैसे हम कुछ एक्स्ट्रा जो बताते हैं कि वो फेलियर की वजह से हो जाता है, यानी कि जो अनयूजुअल पनिशमेंट बोला जाता है, क्रुएल्टी माना जाता है जिसको, जहीं पे किसी भी इंसान का मानव अधिकार का हनन होता है उसी चीज़ को वहाँ पे प्रोहिबिशन किया गया है, मतलब उसमें निषेध किया गया है, उस चीज़ों को वहाँ पे नहीं कर सकते। मतलब जेन्युइन तरीके से जो भी प्रोसीजर कानून में है उस तहत उसको दंड दिया जा सकता है।
तो यही था जो क्रिमिनल प्रोसीजर्स का आठ में। और नौ सेक्शन जो था प्रोहिबिशन, किस किस चीज़ के लिए प्रोहिबिशन लगाया गया है, जैसे क्रुएल्टी के लिए लगाया गया है और अनयूजुअल पनिशमेंट के लिए लगाया गया है, और उसमें अननेसेसरी तरीके से एक्सेसिव बेल जो होती है, एक्सेसिव पनिशमेंट का मतलब अगर किसी को फाइन भी लगता है वो कानूनी तरीके से लगता है, एक्सेसिव नहीं लगा जाएगा, ऐसा प्रावधान उस डिक्लेरेशन में मिलता है। ये था सेक्शन नौ का डिक्लेरेशन का। सेक्शन दस क्या बोलता है? सेक्शन टेन जो है वो बोलता है कि किसी भी इंसान को अगर घर में कोई तलाशी ली जाए या किसी तरह की सीजर किया जाए, वारंट्स जिसको बोला जाता है, कि बिना कोई वारंट्स के किसी को घर पे जाके सर्च करना, इसके लिए वारंट चाहिए भारत की संविधान में या आईपीसी में जो जो प्रोविजन है उसकी प्रावधान है। तो वहाँ पे भी यही प्रावधान है कि जब तक किसी भी तरह का कानूनी तरीके से, मतलब कानून की दायरे में रहकर जो प्रोसीजर फॉलो किया जाता है उसी प्रोसीजर के तहत जाके किसी को सीजर कर सकते हैं, किसी की प्रॉपर्टी को, या किसी भी तरह का वहाँ पे वारंट में सर्च कर सकते हैं। यही प्रोविजन है सेक्शन टेन का। तो सेक्शन इलेवन का क्या आ जाता है हमको, अगर सेक्शन इलेवन देखेंगे उसमें बहुत सारे उससे भी अच्छे अच्छे अधिकारों का प्रावधान लिया गया है जिसको Verginia Declaration में हमको मिलता है। क्या क्या चीजें हैं? ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, उसको बोला जाता है सच में due process of law. Due process of law का मतलब क्या होता है? किसी भी प्रक्रिया में, कानूनी प्रक्रिया में ड्यू प्रोसेस मतलब, एग्जाम्पल के तौर पर आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपको किसी भी तरह का सर्टिफिकेट चाहिए, मिसलेनियस सर्टिफिकेट हो या किसी भी तरह के लैंड रिलेटेड कोई प्रॉब्लम्स हो, तो उसका जो ड्यू प्रोसेस होता है क्या होता है कि हमको पहले जाके एप्लीकेशन भरना पड़ता है। एप्लीकेशन भरने के बाद वो फिर जो डीलिंग अथॉरिटी रहता है वो डीलिंग अथॉरिटी उसको फॉरवर्ड करता है। फिर वो डीलिंग अथॉरिटी जिसके पास फॉरवर्ड करता है वो उसको फिर से वेरीफाई करता है, इंक्वायरी करता है। और इंक्वायरी करने के बाद जो फाइनल अथॉरिटी होते हैं, जैसे अगर जो लैंड का इशू होता है तो तहसीलदार होते हैं हमारे, या कोई उससे रिलेटेड होते हैं तो तहसीलदार काम करते हैं। अगर कोई हमारी कोई क्रिमिनल एक्टिविटीज़ हो जाती है, क्रिमिनल रिलेटेड प्रॉब्लम हो जाती है, तो वहाँ पर जो होते हैं पुलिस स्टेशन में जाके एक एफ आई आर करना पड़ता है। उसके बाद वो एफ आई आर जो है उस पर आई पी सी का सेक्शन जो जो है, जो जहाँ भी मतलब कानूनी के तौर पर जो दंड विधान लगाना चाहिए, जो सेक्शन वो लगाते हैं पुलिस स्टेशन में। फिर वो जाता है कोर्ट के के तरफ जाता है, फिर वहाँ पे जो मजिस्ट्रेट है उसको ट्रायल करते हैं, उसको बाकी जो भी प्रोसेस है उसको बोलते हैं ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ। मतलब किसी भी चीज़ का जो प्रोसेस है एक के बाद step by step step by step चलता है, इसको बोलते हैं ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ। तो उसमें अगर किसी तरह की भेदभाव होती है, मतलब अगर आप पुलिस स्टेशन में जाते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, अगर आपका एफ आई आर कोई लॉस नहीं करता, तो उसमें प्रोविजन ऐसा होता है कि उसके लिए अकाउंटेबिलिटी किसका फिक्स होना चाहिए। जो अकाउंटेबिलिटी, अगर किसी ने आपका एफ आई आर दर्ज नहीं की उसके लिए क्या अकाउंटेबिलिटी है, ये फिक्स हुआ है उस राइट्स में। और जो Verginia Declaration में ये चीज़ें मिलता है, जो कि हमारे संविधान में ऐसे प्रोविजंस नहीं होते हमारे यहाँ के रूल के कि एग्जैक्ट अकाउंटेबिलिटी किसकी अथॉरिटी की है एग्जैक्टली फिक्स नहीं हुआ है, लेकिन Verginia Declaration of Rights में ये चीज़ें मिलता है। तो उसके बाद का इशू क्या होती है कि जो सेक्शन 12 उसको माना जाता है, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाता है। जैसे किसी की प्रॉपर्टी को डैमेज करने से पहले या गैर कानूनी तरीके से अगर किसी ने कुछ काम किया है, उसकी अगर प्रॉपर्टी को सीजर करने से पहले या किसी चीज़ का उसको जो डैमेज करने से पहले उसको कानूनी तरीके से उसको नोटिस दिया जाता है। या ये प्रोविज़न है, ये बहुत सारे संविधान में मिलता है, बहुत सारे डिक्लेरेशन में ये मिलता है प्रोविज़न, लेकिन वहाँ पे उसको ज़्यादा अकाउंटेबिलिटी में फिक्स किया हुआ है। और क्या क्या चीज़ें उसमें कंट्रैक्ट, जैसे प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन का प्रोविज़न है। प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन क्या होता है, जैसे किसी भी सोसाइटी में अगर हम देखते हैं, प्रोहिबिशन क्यों माना जाता है कि जो डिस्क्रिमिनेशन होते हैं, डिस्क्रिमिनेशन मतलब जो भेदभाव होता है, भेदभाव किस किस तरीके से होती है, चाहे कोई जाति के रिलेटेड भी भेदभाव हो, कोई रेस के रिलेटेड भेदभाव हो, कोई धर्म के आधार पर कोई भेदभाव हो, कोई कानूनी के तौर पर कोई भेदभाव हो, कोई अनुष्ठान संस्था की तरफ से कोई भेदभाव हो, ये जो भेदभाव है उसको कम्प्लीटली प्रोहिबिशन किया गया है। अगर उसको कोई वायोलेशन करता है उसके लिए बहुत स्ट्रांग पनिशमेंट की जो प्रावधान भी वहाँ पे है। मतलब कोई भी सरकार की तरफ से किसी को भी ना जाति के आधार पर ना धर्म, आप चाहे कोई जाति में हो, धर्म में हो, कोई वर्ग में हो, किसी एरिया में रहते हो, लेकिन आपका किसी सरकारी जो संस्थाएं हैं, राष्ट्र का जो संस्थाएं हैं, उस उसमें किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया जाएगा, उसको बिल्कुल निषेध किया गया है। ये होता है सेक्शन का 12 का सेक्शन का। और 12 ए में हम देखते हैं जो फ्रीडम ऑफ स्पीच का वहा जाता है, जो freedom of speech bill of rights में हम देखते हैं या मैग्ना कार्टा के बाद आता है, वही फ्रीडम ऑफ स्पीच को ज़्यादा अकाउंटेबिलिटी बनाया गया है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच और फ्रीडम ऑफ प्रेस का बात बोला जाता है कि किसी को जो हमारी संविधान में वो प्रेजेंट है अभी का freedom of speech fundamental rights में हमको भी मिलता है। तो फ्रीडम ऑफ स्पीच के साथ साथ फ्रीडम ऑफ प्रेस का है, और उसमें और क्या क्या चीज़ें किया है कि राइट टू पीसफुल असेंबल, ये हमारे संविधान भी है, मिलता है, लेकिन सत्रह सौ छिहत्तर में वर्जीनिया लोगों को मिला। ये बहुत आगे हैं, हमसे बहुत आगे हैं। वर्जीनिया जो राइट्स है सत्रह सौ छिहत्तर, ये बाद में अमेरिका की जो संविधान बना उसके लिए आधार था। अमेरिका के जो Bill of Rights है, जहाँ से हम एक्सट्रैक्ट करके Fundamental Rights हमारे भारत के संविधान में डाले हैं, वो चीज़ें वहाँ से पहले से मिला हुआ है, तो उसका महत्व बहुत रहता है।
तो फिर क्या होता है नेक्स्ट? तो बाकी जो है सेक्शन थर्टीन का और फोर्टीन का देखेंगे जो मिलिट्री से रिलेटेड है। मिलिट्री से रिलेटेड मतलब एक स्ट्रांग आर्मी होना चाहिए और जिसमें रिक्रूटमेंट फ्री एंड फेयर होना चाहिए, ये सारे प्रावधान है। और आर्मी के बाकी जो चीज़ें हैं उसमें लिखा गया है कि वेल रेगुलेटेड आर्मी होना चाहिए कोई जो कि वहाँ की देश के लोगों की सुरक्षा का गारंटी लेता है और उसको ऑटोनॉमी देता है। मतलब उसको इसी तरह की प्रावधान में लाया गया है कि अकाउंटेबिलिटी सब जगह रहना चाहिए, उसको प्रावधान में डाला गया है। उसके बाद का जो सेक्शन है देखते हैं, गवर्नमेंट शुड यूनिफॉर्म। गवर्नमेंट कैसा होना चाहिए? समांतर होना चाहिए। मतलब किसी भी चाहे स्टेट का जो सिस्टम हो या सेंटर स्टेट, जैसे हम पहले से पढ़े हैं कि यहाँ पे शेयरिंग ऑफ पावर है एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर एंड जुडिशियरी के बीच में, तो गवर्नमेंट का जो पॉलिसी है वो यूनिफॉर्म पॉलिसी रहता है वहाँ। और क्या क्या चीज़ें रहता है, necessary qualities to become a free government, इसका प्रोविजन है। और बाद का है जो पंद्रह ए, पंद्रह में सेक्शन पंद्रह में एक लिखा गया है, सेक्शन फिफ्टीन में जो मैरिज से रिलेटेड है, इसमें डिक्लेरेशन में मैरिज से रिलेटेड है, जो कि free consent of both the bride and bridegroom will be consider for a marriage. Free consent की बात हुई है, लिबर्टी की भी बात आती है वहीं पे, फ्रीडम की बात आती है, ये पंद्रह ए में लिखा गया है। और सेक्शन सिक्सटीन में हम देखते हैं क्या क्या चीज़ें देखते हैं। फ्री एक्सरसाइज ऑफ रिलीजन, जैसे हम किसी भी कंट्री में जाए, जैसे हम सेकुलरिज्म की बात करते हैं कि राष्ट्र का किसी भी तरह का कोई भी धर्म के साथ उसका कोई संपर्क नहीं है, रिश्ता नहीं है, तो इसी तरह फ्री एक्सरसाइज ऑफ रिलीजन वहाँ के नागरिकों को और जो लोग वहाँ पे रहते हैं सबको अपने हिसाब से फ्री प्रोफेस ऑफ रिलीजन, किसी भी धर्म को आप मान सकते हो या किसी भी धर्म को नहीं मान सकते हो, ये अपने हिसाब से एक लिबर्टी है, स्वतंत्रता है वहाँ के लोगों को। ये सारी बहुत इंपॉर्टेंट जो प्रोविजन है जो कि Verginia Declaration of Rights में आया, और उसके साथ साथ ये ज़्यादा महत्वपूर्ण इसलिए होता है कि बाकी जितने सारे राइट्स का डिक्लेरेशन आया था, Human Rights का डिक्लेरेशन जो भी चैप्टर आए थे, उसमें प्रोटेक्शन का जो प्रोविजन वो ज़्यादा ऑथेंटिक नहीं हुआ था। लेकिन Verginia Declaration of Rights जो सत्रह सौ सत्तर का है उसमें Protection of Rights को भी ज़्यादा अहमियत दिया गया है। इसलिए दुनिया की संविधानों की हिस्ट्री में अगर आप भी देखेंगे तो दुनिया की जितने भी संविधान की हिस्ट्री है, Bill of Rights अमेरिका की है, Fundamental Rights भारत की है, और बाकी जितने जितने जो संविधान बने हैं दुनिया में, तो वहाँ पे जो Verginia Declaration of Rights का बहुत सारे प्रोविजन उसमें लिया गया है, उससे एक्सट्रैक्ट करके उसके प्रिंसिपल्स को, प्रोविजन को बहुत सारे संविधान में उसको लेखन किया गया है। इस वजह से लेखन किया गया है कि वहाँ पे बहुत सारे जो अधिकार है और अधिकार की सुरक्षा का प्रावधान है, इसी के वजह से Verginia Declaration of Rights जो एक बहुत बड़ा चार्टर माना जाता है Human Rights डॉक्यूमेंट का, उसका जो अहमियत है, बाद में मैं बार बार ये कहते आया हूँ कि वो अमेरिका की संविधान जब बना रहे थे तो इसकी बहुत सारे प्रिंसिपल्स अमेरिका के संविधान में मिलता है, जो Bill of Rights का कॉन्सेप्ट है उसमें बहुत सारे मिलता है। तो ये दोस्तों यही था जो Verginia Declaration of Rights 1776 का, वो क्यों हुआ, उसकी वजह से क्या क्या चीज़ें आई और वो कब हुआ, किसने ये मतलब ड्राफ्ट लिखे थे, उनमें बहुत सारे बहुत बड़े पैमाने पे रोल था जज मार्शन का, और उसका जो पहली पैराग्राफ लिखे थे थॉमस जेफरसन का, वही ये लोग थे जो कि इतने बड़े डिक्लेरेशन को, Human Rights के चार्टर को अंजाम दिया। और इसी चार्टर के वजह से दुनिया में अधिकारों का जो सुनिश्चित करना और उसके प्रोटेक्शन का प्रोविजन को गारंटी करना, ये सबसे पहले Verginia Declaration में आया। और इसी वजह से इसी वजह से Verginia Declaration of Rights को ज़्यादा ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट माना जाता है और जो कि सत्रह सौ छिहत्तर का था। तो दोस्तों ये था Verginia Declaration of Rights का सत्रह सौ छिहत्तर का ये एपिसोड। आप लोगों को कैसा लगा आप हमको कमेंट बॉक्स में बताएं, और फिर हम आपके साथ फिर से मुलाकात करेंगे अगली एपिसोड में। तब तक के लिए हम विदा लेते हैं। CosmoHumanism की पॉलिसी को पढ़ते रहिए, उसकी सीरीज को देखते रहिए, मानव अधिकार की बातों को समझते रहिए और अपने जीवन को सुखी बनाए। इतने बात को कहते हुए सबको फिर से धन्यवाद देता हूँ। Jai Vigyan.